Story World cartoon.
शेर जंगल का राजा होता है। वह अपने जंगल में सबको डरा कर रखता है। शेर भयंकर और बलशाली होता है। एक दिन शहर का राजा जंगल में घूमने गया। शेर ने देखा राजा हाथी पर आसन लगाकर बैठा है। शेर के मन में भी हाथी पर आसन लगाकर बैठने का उपाय सूझा। शेर ने जंगल के सभी जानवरों को बुलाया और आदेश दिया।
कि हाथी पर एक आसन लगाया जाए।
बस क्या था, झट से आसन लग गया। शेर उछलकर हाथी पर लगे आसन में जा बैठा। हाथी जैसे ही आगे की ओर चलता है, आसन हिल जाता है और शेर नीचे धड़ाम से गिर जाता है। शेर की टांग टूट गई। शेर खड़ा होकर कहने लगा।
पैदल चलना ही ठीक रहता है।
इसी जंगल में एक शेर रहता था। वह हमेशा जंगल में रहने वाले जानवरों को मार कर खा जाता था। जंगल के सभी जीव जंतुओं को शेर से बहुत डर लगता था। एक बार सभी जानवरों ने मिलकर शेर के साथ समझौता कर लिया कि रोजाना एक पशु शेर का भोजन बनेगा। उस दिन से रोज एक जानवर बारी बारी से शेर के पास जाता था और दूसरे जानवर बिना डर के जंगल में घूमा करते थे। एक बार खरगोश की बारी आई। वह धीरे धीरे शेर के पास जा रहा था। खरगोश को रास्ते में एक तरकीब सूझी। खरगोश बहुत देर से शेर के पास पहुंचा। शेर भूखा होने के कारण अपनी गुफा के बाहर चक्कर लगा रहा था। खरगोश को देखते ही शेर गरजा और बोला, अरे खरगोश, तुम इतनी देर में क्यों आए हो? भूख से मेरी जान निकली जा रही है। यह सुनते ही खरगोश बोला, महाराज क्या बताऊं, हम पांच भाई आपकी सेवा के लिए आ रहे थे, परंतु रास्ते में दूसरा शेर मिल गया। वह बोला कि वह जंगल का राजा है, उसने हम पर हमला कर दिया और मेरे भाइयों को खा गया। महाराज, मैं किसी तरह अपनी जान बचाकर आपके यहाँ संदेश देने पहुँचा हूँ। यह बात सुनकर शेर बहुत क्रोधित हुआ और बोला, वह दुष्ट कहाँ है जो अपने आप को राजा बता रहा है? मुझे दिखाओ, मैं अभी उसका काम तमाम करता हूँ। खरगोश शेर को तालाब के पास ले गया। जब शेर ने तालाब में झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। उसे दूसरा शेर समझकर वह जोर से गरजा और क्रोधित हुआ और तालाब के अंदर छलांग लगा दी, परंतु उसे तालाब के अंदर कोई दूसरा शेर नहीं मिला। वहां केवल जल ही जल था, बाहर निकलने का कोई रास्ता भी नहीं था। शेर बहुत देर तक पानी के अंदर छटपटाता रहा और डूबकर वहीं मर गया। इस प्रकार नन्हे खरगोश ने अपनी चतुराई से अपनी और अपने साथियों की जान बचाई।
Moral of the story. बच्चों, हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि यदि बुद्धि से काम करें तो बड़े से बड़े दुख और विपदा का सामना बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इसलिए हमें हमेशा बुद्धि से काम लेना चाहिए।